बिग बॉस अठरा के घर में दोस्तो बहुत बरी एक इगोइस्थिक लराई हो चुकिये विवेन को सब गलत समझ रहे क्योंकि विवेन जो है चाहत को सुशू करने नहीं देना चाते है बातरूम में जाके सब लोग गलत समझ रहे विवेन को ऐसा नहीं है दोस्तो एक्चुल जाओन आए जाओन दिए इगो को सैटिस्फाई करने के लिए वो रजत को बोलती है मुझे सुसू करना है कि चाहत को जो है इतना इगो आ गया था कि उसको बातरूम में जाना है है ना जाके दिखाना है उसको विवेन के मना करने के बावजूद भी इसलिए वो रजत को बोली कि मुझे सुसू आ रही मुझे सुसू करने जाना है इसलिए पर्मिशन दिया अब सबको यह लग रहा है कि विवेन जो है चाहत को इसलिए डाटा की सुसू करने के लिए विवेन रोक रहा था नहीं नहीं विवेन को लग रहा था चाहत नहाने जाएगी इसलिए वो रोक रहा था सुसू का तो बाद में आया चाहत जो है वो सुसू करने के लिए बाद में बोली ना पहले तो वो विवेन को नहाने के लिए बोली वो है ना अगर वो विवेन को बोलती चाहत की मुझे सुसू करना है तो वो विवेन जाने देता ओविसली है ना विवेन मना नहीं करता ना व चाहत को बस अंदर जाना था विवेन के खिलाब जाके, विवेन ने उसको मना किया, कि आप नहीं जा सकते बातरोम के अंदर, मैं नाने जा रहा हूँ, और इसी भी रजत भी अंदर गया है, नाने के लिए, वाश्रूम यूज करने के लिए, खैना, क्योंकि रजत ने बोला आ रही थी असल मों उसको ego satisfy करना था अपना बात्रों के अंदर जाना था विवेन के ना बोलने से भी तो यही अब विवेन को सब लग गलत समझ रहे हैं तो विवेन तो समझा चाहत को नहाना है अगर चाहत बोलती ही कि मुझे सुसू करना है विवेन को तो वो जरूर जाने ले इसी लिए जाने नहीं दी रहा था अगर अगर शुसू का बात होता तो विवेन जाने अगर उसुसू का बात होता है पिला अटिности निकल आ ग fly उनको जो है महारज्ट्य Ś nine एब्छिन है अभी दोस्तों तो गुन्रतन सदावर्त्य जो है वो निकल चुके है घर से बेगर हो चुके है अच्छा पसनलेटी था पर क्या करें निकलना तो था उनको चलिए थैंक्यू बाई